C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा सात के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग दो।
Apni Zaban, सातवीं जमात के लिए Urdu की दरसी किताब।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग दो का चौदहवां सबक।
सबक नंबर चौदह। Maulana Abul Kalaam Azad. सफ़ा नंबर तिरानवे।
Maulana Abul Kalaam Azad का असल नाम मुहिउद्दीन अहमद था। वो 1888 में मक्का में पैदा हुए। उनके वालिद अपने ज़माने के आलिम दीन और मशहूर वाइज़ थे। मौलाना आज़ाद की परवरिश ऐसे ख़ानदान में हुई जो मजहबी मिजाज रखता था। उन्हें बचपन से मुताले का शौक़ था, मगर उनके वालिद को ये बात पसंद नहीं थी कि वो कोर्स की किताबों के अलावा इधर-उधर की किताबें पढ़ें और वक्त ख़राब करें। लेकिन मौलाना आज़ाद का शौक़ किसी तरह कम नहीं हुआ। वो अपना ये शौक़ इस तरह पूरा करते कि अपने जेब खर्च से मोमबत्तियां खरीद कर लाते और जब घर के तमाम लोग सो जाते तो मोमबत्ती जलाकर लिहाफ के अंदर पढ़ते। इस सिलसिले में उन्होंने एक मर्तबा लिहाफ भी जला दिया। मौलाना आज़ाद की अदबी ज़िंदगी का आगाज़ ग्यारह बारह साल की उम्र से हुआ। उन्होंने तेरह बरस में फ़ारसी की तालीम मुकम्मल की। उनका हाफ़िज़ा बला का तेज़ था। वो पहले शायरी और बाद में नस्र की जानिब मुतवज्जो हुए। मौलवी अब्दुल वाहिद ने उनका तखल्लुस आज़ाद रखा। उसके बाद उन्हें Maulana Abul Kalaam Azad के नाम से शोहरत मिली। Maulana Abul Kalam ने पंद्रह बरस की उम्र में लिसानुल सदक जैसे जरीदे की इदारत की और बीस साल की उम्र में अखबार अल हिलाल के एडिटर बने और बड़ा नाम पाया। इसके बाद अल बलाग जारी किया। इन दोनों अखबारों ने हिंदुस्तान के मुसलमानों को ख्वाब गफलत से बेदार करने में अहम किरदार अदा किया। हिंदुस्तान की आज़ादी की जिद्दोजहद में मौलाना की खिदमात नाकाबिले फरामोश हैं। वो आज़ादी की तहरीक के मुजाहिद थे। उन्होंने बहुत पहले महसूस कर लिया था कि हिंदुस्तान के अंदर नफ़रत के बीज बोकर अंग्रेज़ अपनी हुकूमत मुस्तहकम करना चाहते हैं।
सफ़ा नंबर चौरानवे।
Maulana Azad ने हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद पर जोर दिया। उन्होंने अपने खुतबात और मज़ामीन में भी ये बताया कि मुश्तरका तहजीब और कौमी यकजहती के तसव्वुर को आम किए बगैर आज़ादी मुमकिन नहीं। अपने सियासी नज़रियात और पुरजोश सहाफ़त की वजह से मौलाना को कई बार नज़रबंद किया गया, मगर वो बहादुर और निडर सिपाही की तरह वतन की आज़ादी के लिए जिद्दोजहद करते रहे। Maulana Azad सच्चे मुहिब्बे वतन थे। उन्होंने वतन की आज़ादी के लिए कैद बंद की सऊबतें झेलीं, लेकिन अपने रास्ते से नहीं हटे। उन्होंने दो कौमी नज़रिए की मुखालफत की, मुसलमानों को तकसीम के ख़तरात से आगाह किया। तकसीम के बाद जो फसादात हुए उससे वो बहुत अफसुर्दा थे। उन्होंने दिल्ली की जामा मस्जिद में हिंदुस्तानी मुसलमानों के एक जलसे को खिताब किया। इस तकरीर के एक एक लफ्ज़ से दर्दमंदी का इजहार होता है। अजीज़ो, सितारे टूट गए तो क्या हुआ, सूरज तो चमक रहा है। इससे किरणें मांग लो और उन अंधेरी राहों में बिछा दो जहां उजाले की सख्त जरूरत है। आओ अहद करें कि ये मुल्क हमारा है, हम इसके लिए हैं और इसकी तकदीर के बुनियादी फैसले हमारी आवाज के बगैर अधूरे ही रहेंगे। Maulana Azad महात्मा गांधी और पंडित जवाहरलाल नेहरू से बहुत करीब थे। ये दोनों भी मौलाना की बहुत इज्जत करते थे, उन्हें अपना करीबी दोस्त मानते थे और उनसे मशवरे करते थे। मौलाना बड़ी अच्छी ज़बान लिखते और बोलते थे, इसमें बड़ी तासीर थी। बहुत अच्छी और ज़ोरदार तकरीर करते थे। अंग्रेज हुक्मरान उनसे डरते थे। जंग आज़ादी के दौरान मौलाना ने जो तकरीरें की हैं वो बहुत अहम हैं। आज़ादी के बाद वो पहले वज़ीर तालीम बने। वो तालीम से समाज में तब्दीली लाना चाहते थे। इंसानी शऊर की तरक्की के लिए तालीम को लाजमी समझते थे। औरतों की तालीम के हामी थे। उन्होंने मुल्क के तालीमी निज़ाम का तफसीली जायज़ा लेने के लिए कई कमीशन कायम किए।
सफ़ा नंबर पिचानवे।
उन्होंने जो बड़े सकाफती इदारे कायम किए उनमें साहित्य अकादमी, संगीत अकादमी और ललित कला अकादमी बहुत मशहूर हैं।
Indian Council for Cultural Relations यानी आईसीसीआर उन्हीं का कायम किया हुआ इदारा है। Maulana Abul Kalaam Azad के मज़ामीन, खुतबात, मकालात और मकातीब के मजमुए किताबी सूरत में शाये हो चुके हैं। कौल फैसल, तज़किरा मकालात आज़ाद, तर्जुमान अल कुरान और गुबार ख़ातिर उनकी मशहूर किताबें हैं। मौलाना का इंतकाल उन्नीस सौ अट्ठावन में हुआ।
मानी याद कीजिए। आलम दीन,
दीन का इल्म जानने वाला,
वाज़,
वाज़ करने वाला, नसीहत करने वाला,
परवरिश,
पालना, तालीम व तरबियत,
मुताला,
पढ़ना,
तखल्लुस,
वो मुख्तसर नाम जो शायर अपने शेरों में इस्तेमाल करते हैं।
जरीदा,
अखबार, रिसाला,
बेदार,
जागता हुआ, होशियार, बाखबर,
खुतबात,
खुतबे की जमा, तकरीरें,
एडिटर,
किताब, रिसाले या अखबार का मुदीर,
मुजाहिद,
जिहाद करने वाला, जांबाज, अल्लाह की राह में लड़ने वाला,
मुस्तहकम,
मजबूत,
इत्तेहाद,
दोस्ती, मोहब्बत, एक हो जाना,
नज़रबंद करना,
नकलो हरकत पर पाबंदी लगाना,
मुहिब्बे वतन,
वतन से मोहब्बत करने वाला,
सऊबतें,
सोबत की जमा, परेशानियां,
तासीर।
असर।
सफ़ा नंबर छियानवे। सोचिए और बताइए। सवाल एक,
Maulana Abul Kalaam Azad का असल नाम क्या था?
सवाल दो,
मौलाना आज़ाद की परवरिश कैसे ख़ानदान में हुई?
सवाल तीन,
मौलाना आज़ाद को बचपन से किस बात का शौक था?
सवाल चार,
मौलाना का तखल्लुस आज़ाद किसने रखा?
सवाल पाँच,
मौलाना ने कौन कौन से अखबार जारी किए?
सवाल छः,
हिंदुस्तान को आज़ाद कराने के लिए मौलाना आज़ाद ने क्या खिदमात अंजाम दी?
सवाल सात,
मौलाना आज़ाद ने किस नज़रिए की मुखालफत की?
सवाल आठ,
गांधी जी और नेहरू जी की नज़रों में मौलाना का क्या मकाम था?
सवाल नौ।
मौलाना आज़ाद से अंग्रेज़ हुक्मरान क्यों डरते थे?
सवाल दस।
आज़ादी के बाद मौलाना को कौन सा ओहदा दिया गया?
सवाल ग्यारह।
मौलाना आज़ाद ने कौन कौन से इदारे कायम किए?
सवाल बारह।
मौलाना आज़ाद की दो मशहूर किताबों के नाम लिखिए।
सवाल तेरह।
मौलाना आज़ाद का इंतकाल कब हुआ?
सफ़ा नंबर सत्तानवे। खाली जगह को सही लफ्ज़ से भरिए। एक, Maulana Abul Kalaam Azad खाली जगह में पैदा हुए।
दो, मौलाना आज़ाद को बचपन ही से खाली जगह का शौक था।
तीन, उन्होंने तेरह बरस में खाली जगह की तालीम मुकम्मल की।
चार, मौलाना बीस साल की उम्र में अखबार खाली जगह के एडिटर बने और बड़ा नाम पाया।
पाँच, हिंदुस्तान की आज़ादी की जिद्दोजहद में मौलाना ने बहुत अहम खाली जगह अदा किया।
छः, उन्होंने मुत्तहिदा कौमियत और हिंदू मुस्लिम खाली जगह पर जोर दिया।
सात, मौलाना आज़ाद खाली जगह और पंडित जवाहरलाल नेहरू से बहुत करीब थे।
आठ, मौलाना बड़ी अच्छी खाली जगह लिखते और बोलते थे।
नौ, आज़ादी के बाद वो पहले खाली जगह बने। दिए गए जुमलों को सुनकर बताइए कि ये सही हैं या गलत। एक, मौलाना के वालिद अपने ज़माने के आलम दीन और मशहूर वाइज़ थे। सही या गलत?
दो, मौलाना आज़ाद को मुताले का शौक बिल्कुल नहीं था, सही या गलत?
तीन, मौलाना के वालिद को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं थी कि वो कोर्स की किताबों के अलावा इधर-उधर की किताबें पढ़ें। सही या गलत?
चार, वो चालीस साल की उम्र में अखबार अल हिलाल के एडिटर बने, सही या गलत?
पाँच, मौलाना ने दो कौमी नज़रिए की पुरजोर मुखालफत की। सही या गलत?
छः, गांधी जी और नेहरू जी से उनके ताल्लुकात अच्छे नहीं थे, सही या गलत?
सात, तज़किरा, कौल फैसल, मकालात आज़ाद, तर्जुमान अल कुरान और गुबार ख़ातिर उनकी किताबें नहीं हैं। सही या गलत? सफ़ा नंबर अट्ठानवे। बुलंद आवाज़ से पढ़िए।
वाइज,
तखल्लुस,
अल हिलाल,
लिसानुल सदक,
अल बलाग,
मुत्तहिदा,
कौमियत,
नज़रबंद।
एडिटर,
दिए हुए लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखिए।
पसंद,
ख़राब,
ज़िंदगी,
आगाज़,
आज़ादी,
नफ़रत,
इज़्ज़त,
बहादुर। वाहिद से जमा और जमा से वाहिद बनाइए।
ख़ानदान,
खुतबात,
ख्वाब,
मज़ामीन,
नज़रिया,
ज़ुबान,
तकरीरें,
हुक्मरानों,
मकाला,
मकातीब,
वक्त,
मोमबत्तियाँ।
अंग्रेज़,
मुज़क्किर और मुअन्निस अलग कीजिए। नाम,
मुताला,
शौक़,
वालिद,
किताब,
वक्त,
जेब,
बाजार,
मोमबत्ती,
लिहाफ,
इज़्ज़त,
दोस्त,
मशवरा,
ज़बान,
तकरीर,
जिद्दोजहद,
आज़ादी। सफ़ा नंबर निन्यानवे। दिए हुए लफ्ज़ों को अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
परवरिश,
मुताला,
तालीम,
हाफिज़ा,
मुजाहिद,
मुहिब्बे वतन,
एडिटर,
नज़रबंद। गौर कीजिए और लिखिए।
मुहीउद्दीन, मक्का, किताब, मोमबत्ती, मौलवी अब्दुल वाहिद, जामा मस्जिद, दिल्ली, महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, साहित्य अकादमी।
ये सब अल्फाज लोगों, जगहों और चीज़ों के लिए इस्तेमाल हुए हैं। ऐसे अल्फाज इस्म कहलाते हैं। मुख्तलिफ़ किस्म के पाँच पाँच इस्म लिखिए। याद रखिए। एक, Maulana Abul Kalaam Azad आज़ाद हिंदुस्तान के पहले वज़ीर तालीम थे।
दो, वो बड़ी अच्छी और ज़ोरदार तकरीर करते थे।
तीन, Maulana Abul Kalaam Azad का मज़ार मीना बाज़ार जामा मस्जिद दिल्ली में है। अमली काम।
हिंदुस्तान की आज़ादी की जिद्दोजहद में जिन रहनुमाओं ने अहम रोल अदा किया, उनकी तसावीर इकट्ठा कीजिए और उन पर पांच पांच जुमले लिखिए। Maulana Abul Kalaam Azad की किताब गुबार खातिर में चिड़िया और चिड़े की Kahani अपने स्कूल की लाइब्रेरी में जाकर पढ़िए।
सफ़ा नंबर सौ।
गौर करने की बात। Maulana Abul Kalaam Azad हिंदुस्तान के अजीम लोगों में से हैं। वो एक सच्चे मुहिब्बे वतन थे। उन्होंने अहले वतन की बेहतरीन रहनुमाई की। जब वतन में आज़ादी की तहरीक चल रही थी, उसी वक्त दो कौमी नज़रिया पैदा हुआ। इसका मतलब ये था कि हिंदू और मुसलमान दो अलग अलग कौमें हैं। इस वजह से ये एक साथ नहीं रह सकते, लिहाजा दोनों के लिए अलग अलग मुल्क होना चाहिए। मौलाना ने इस नज़रिए की शदीद मुखालफत की, क्योंकि इससे फ़िरका परस्ती पैदा हो रही थी। मौलाना आज़ाद ने अंदाज़ा लगा लिया कि इस नज़रिए की वजह से मुल्क तकसीम हो जाएगा और उनका ख़याल सही साबित हुआ। मौलाना आज़ाद हमेशा इत्तेहाद और इत्तेफाक के लिए काम करते रहे। इसी वजह से महात्मा गांधी और जवाहरलाल नेहरू जैसे बड़े रहनुमा भी मौलाना आज़ाद का बेहद एहतराम करते थे। मौलाना की ज़िंदगी एक मुहिब्बे वतन की खरी और सच्ची मिसाल है।
इसी के साथ Apni Zaban भाग दो का चौदहवां सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक पंद्रह आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.